स्वागत है आपका आपकी YouTube channel Aim Railway में। आज staff selection JE important questions की क्लास फिफ्थ है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। Which one of the following is the leading producer of natural rubber? ठीक है, तो ऑप्शंस देखते हैं, South America, South East Asia, South Africa, South Australia. सारे के सारे महाद्वीप के नाम दिए गए हैं, सारे के सारे कॉन्टिनेंट के नाम दिए गए हैं, लेकिन लीडिंग प्रोड्यूसर जो है अगर आप कंट्री वाइज देखिए तो Thailand is a leading producer हाल फिलहाल, और उसके पीछे जो है इंडोनेशिया है। ठीक है, तो थाईलैंड एंड इंडोनेशिया कहाँ है? साउथ ईस्ट एशियन कॉन्टिनेंट में कंट्रीज है। तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा बी। ठीक है, तो Thailand is the right answer. Next question देखते हैं, how many chambers does a cow stomach have? ठीक है, जो काउ गाय होती है उसके पेट में कितने चेम्बर्स होते पूछ रहा है, वन, टू, थ्री और फोर। तो इसका राइट आंसर है फोर चेम्बर होते हैं। र्यूमन, ठीक है, र्यूमन, रेटिकुलम, ओमासम, अबोमासम। ठीक है, र्यूमन, रेटिकुलम, ओमासम, अबोमासम। र्यूमन जो होता है, देखिए क्या करते हैं ना, जो काऊ होती है फटाफट खा लेती है, काऊ या फिर कोई भी कैटल एनिमल फटाफट जब फीड कर लेती है, अनाज खा लेती है, और फिर जब शांत बैठी रहती है तो वो जो उसने पहले खा रखा है वो र्यूमन में आके रूमिनेशन होता है। ठीक है, रूमिनेशन होता है मतलब उस वो क्या करती है ना कि चबाते रहती है वो उस अनाज को। ठीक है, तो कितने चेम्बर होते हैं? फोर चेम्बर होते हैं, याद रखिए। Next, which is not an input device of a computer. ठीक है, तो अल्टीमेटली आउटपुट डिवाइस पूछ रहा है। ऑप्शंस देखते हैं, कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, मॉनिटर। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? मॉनिटर। ठीक है, मॉनिटर क्या है? आउटपुट डिवाइस है। देखिए कंप्यूटर, बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर से तीन क्वेश्चन कंपलसरी पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो अगर आप इस सीरीज को कंटिन्यूअसली देखते रहेंगे तो आपके क्वेश्चंस जो है प्रीवियस ईयर बन जाएंगे और अल्टीमेटली आपके जो क्या कहते हैं उसे मार्क्स सिक्योर हो जाएंगे। और अगर आप बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर खुद से भी पढ़ सकते हो, अगर टाइम है आपके पास, आप आपका टेक्निकल पूरा कंप्लीट हो चुका है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर्स पढ़ लीजिए। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Okay, food corporation of India was set up for. ठीक है, जो फूड कॉर्पोरेशन है इंडिया की वो किस वजह से सेटअप की गई थी? तो ऑप्शंस देखते हैं, procurement of food grains, storage of food grains, import of food grains. ठीक है, एंड डी ऑप्शन क्या है, ऑल ऑफ द अबव. तो एक एक ट्रिक बताती हूँ, एक ट्रिक नहीं एक्चुअली एक क्या कहते हैं इसे, देखिए अगर आपके ना 150 प्लस मार्क्स सिक्योर हो रहे हैं, आपको लग रहा है कि हाँ मेरे मार्क्स थोड़े से सिक्योर हो रहे हैं और आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो, ठीक है, तो ऑप्शन में अगर ऑल ऑफ द अबव हुआ तो 99% चांस है कि ऑल ऑफ द अबव ही जो है आंसर है।
ठीक है, मैं ऐसे नहीं बता रही हूँ, एक टीचर हूँ, इस तरह से मुझे बताना नहीं चाहिए, लेकिन मैंने इतने सारे पेपर दे चुकी हूँ और मुझे इतना मतलब जितनी भी बार ऑल ऑफ द अबव आता है ना तो वो आंसर होता है। वन परसेंट चांसेस होते हैं कि वो आंसर नहीं होगा। यूपीएससी क्या करती है, यूपीएससी में अगर ऑल ऑफ द अबव है या फिर नन ऑफ द अबव है तो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट आपको क्या करना होगा, अच्छे से सोचना होगा। लेकिन जो छोटी छोटी एग्जाम्स होती है वहां पर ऑल ऑफ द अबव अगर आपको ऑप्शंस मिला तो डायरेक्टली टिक करके आइए, ठीक है। डायरेक्टली इतना आप रिस्क ले सकते हैं। जीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स की निगेटिव मार्किंग है। आप बोलेंगे इस तरह से कैसे बता रहे हो मैम, लेकिन देखिए मेरी बात मानिए, ट्रस्ट मी, आपको वन मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। 1964 में, ठीक है, 1964 के एक्ट के तहत फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया बना था। अब ये एक्ट के तहत बॉडी बनी है तो इस बॉडी को क्या बोलेंगे, स्टैट्यूटरी बॉडी या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई है, ठीक है। और ये क्यों बनाई गई थी, देखिए 1964 के टाइम में इंडिया एक फूड डिफिशिएंट कंट्री था, इंडिया के पास खाने के लिए फूड नहीं था, ठीक है। तो इंडिया ने फिर 1967 में इतना ज़्यादा डेवलपमेंट हो गया ग्रीन रिवॉल्यूशन के तहत कि हम जहाँ पर फूड डिफिशिएंट कंट्री थे, हम फूड जो है एक्सपोर्ट करने लगे, हम फूड का जो है निर्यात करने लगे, ठीक है। इस तरह से याद रखिए। और 1967 में जब ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ था तो उसका क्वेश्चन आता है कि इंडिया में ग्रीन रिवॉल्यूशन के पिता कौन है, ठीक है, who is the father of green revolution in India, तो एम एस स्वामीनाथन, ठीक है, M S Swaminathan is the father of green revolution in India. और क्या आता है क्वेश्चन कि वर्ल्ड में कौन है, ठीक है, वर्ल्ड में है डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग। मैं जो आपको बता रही हूँ आप वो नोट डाउन करते रहिए, ठीक है। और भी अगर रिवॉल्यूशन देखना है, जैसे green revolution is related to agriculture, blue जो सॉरी ब्राउन नहीं, ब्लू रिवॉल्यूशन जो है वो एक्वाटिक कल्चर, एक्वाटिक मतलब जैसे कि जो एक्वाटिक जो एनिमल होते हैं, एक्वाटिक प्लांट्स, उनका जो है एक, एक तरह से उनका प्रोडक्शन करना, ठीक है, वो होता है blue culture, blue revolution. Golden revolution जो है वो हनी से रिलेटेड है, ठीक है, हनी से रिलेटेड है। एंड ब्लैक रिवॉल्यूशन जो है वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट से रिलेटेड है, ये याद रखिए, ये पूछता है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Okay, jet aircraft fly through the, ठीक है, जो जेट एयरक्राफ्ट होते हैं वो कहाँ से फ्लाई करते हैं पूछ रहा है, एटमॉस्फेयर के किस लेयर से फ्लाई करते हैं। इसके लिए हमें एक इमेज देखनी पड़ेगी। ये देखिए, ये है पृथ्वी, पृथ्वी है, अब पृथ्वी से यहाँ तक जाइए, हाँ, पृथ्वी की इस सतह से, सरफेस से आप अगर 18 किलोमीटर ऊपर जाएंगे तो एक लेयर बनती है, उसे कहते हैं ट्रोपोस्फेयर लेयर। क्या कहते हैं? ट्रोपोस्फेयर लेयर। और उस 18 किलोमीटर तक जाने के बाद ट्रोपोस्फेयर लेयर में जो है आपके जो है बादल बनते हैं, वहाँ पर सीजनल चेंजेस होते हैं, बारिश वगैरह सिर्फ ट्रोपोस्फेयर में होती है। फिर ट्रोपोस्फेयर से थोड़ा ऊपर अगर आप जाओगे तो स्ट्रेटोस्फेयर लेयर आती है, ठीक है, स्ट्रेटोस्फेयर लेयर आती है। और ये जो लेयर होती है यहाँ पर कोई सीजनल चेंजेस नहीं होते, यहाँ पे कोई बारिश नहीं, यहाँ पे कोई आ, क्या कहते हैं उसे बादल वगैरह कुछ नहीं होता है। आपने अगर कभी प्लेन में सफ़र किया है तो आप समझ सकते हो, जब आप प्लेन आपका चल रहा है और नीचे आपको दिख रहा है कि बारिश हो रही है, बिजलियां हो रही है, इस तरह से, है ना, तो वो क्या चीज़ होती है, देखिए वो जो है हम जो प्लेन में, प्लेन जब उड़ता है वो स्ट्रेटोस्फेयर लेयर में उड़ता है, इस लेयर में उड़ता है, ठीक है, ये लेयर में उड़ता है, यहाँ पे दिखाई भी दे रहा है, देखिए ये ये जेट जेट एयरक्राफ्ट है, तो जेट एयरक्राफ्ट प्लेन जो है लोअर स्ट्रेटोस्फेयर लेयर में उड़ती है, ठीक है। उसके बाद आता है मीसोस्फेयर, मीसोस्फेयर मीसोस्फेयर के बाद थर्मोस्फेयर एंड then exosphere, ठीक है। तो इसको याद रखने के लिए कैसे, एक ट्रिक है, एक ट्रिक है एक्चुअली, ये मैंने गूगल से ही कॉपी की थी, कॉपी इन द सेंस मैंने जब पढ़ाई करती थी तब मैंने याद किया था ये। तो ट्रिक कुछ इस तरह से है, trust me in the exam, ठीक है। तो ट्रस्ट का ट्रस्ट ट्रस्ट का टी और एस से, एस कैपिटल था तो टी से ट्रोपोस्फेयर, एस टी से स्ट्रेटोस्फेयर, मी से मीसोस्फेयर, द से थर्मोस्फेयर एंड एग्जाम क्या ई से एक्सोस्फेयर, ठीक है, याद रखिए। तो अब क्वेश्चन क्या बनता है, और एक क्वेश्चन बनता है, बहुत बार क्वेश्चन बनता है कि ओजोन की लेयर कहाँ पाई जाती है, तो ओजोन की लेयर स्ट्रेटोस्फेयर एटमॉस्फेरिक लेयर में पाई जाती है, ठीक है, स्ट्रेटोस्फेयर एटमॉस्फेरिक लेयर में पाई जाती है। ओजोन का मैंने अभी अभी क्लास टू जो है अपलोड कर दिया है, आपने अगर नहीं देखा है तो देख लीजिए। तो क्या था क्वेश्चन कि जेट एयरक्राफ्ट कहाँ पर फ्लाई होते हैं, कहाँ पर उड़ते हैं, तो ये लोअर स्ट्रेटोस्फेयर लेयर में उड़ते हैं, ठीक है। आपको अगर नहीं समझ में आया तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी फिर से ये वीडियो देखिए या फिर उतना ही पार्ट रिवाइंड कीजिए जितना आपको समझ में नहीं आया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Okay, which is the only bird that can fly backwards, ऐसा कौन सा ये है पंछी है जो पीछे की ओर फ्लो करता है, ठीक है, बैकवर्ड फ्लो फ्लाई करता है एक्चुअली, तो वो है हमिंग बर्ड, ठीक है। हमिंग बर्ड बहुत ही छोटा सा बर्ड होता है, वो बैकवर्ड उसकी जो है विंग्स जो है 180 डिग्री ट्विस्ट होती है, ठीक है, 180 डिग्री उसके जो शोल्डर में जो जॉइंट होता है तो वो उसको इस तरह से डिजाइन किया गया है, इस तरह से डिजाइन है उसका शोल्डर कि वो 180 डिग्री शिफ्ट ले सकता है, इसीलिए वो बैकवर्ड भी जो है फ्लाई कर सकता है, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following state is not having bicameral legislature, ठीक है। तो इसके लिए थोड़ा सा देखिए ध्यान दीजिए, पार्लियामेंट जो होती है वो लोकसभा और राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट से मिलकर बनती है, ठीक है।
किस किस से बनती है? पार्लियामेंट आती है अंडर आर्टिकल 79, लोकसभा आता है अंडर आर्टिकल 81 एंड राज्यसभा आता है अंडर आर्टिकल 80, है ना, याद रखिए। तो देखिए जैसे पार्लियामेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की इसमें आता है, उसी तरह से स्टेट में, स्टेट में क्या होता है, स्टेट लेजिस्लेचर, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर में आता है, स्टेट की असेंबली आती है और आता है स्टेट का लेजिस्लेचर। तो ये जो स्टेट असेंबली होती है वो लोकसभा की इक्विवेलेंट बॉडी होती है और स्टेट लेजिस्लेचर जो होता है वो राज्यसभा की इक्विवेलेंट बॉडी होती है। देखिए अगर स्टेट बड़ा हो तो काम भी ज़्यादा होता है, तो सिर्फ एक लेजिस्लेचर या फिर स्टेट असेंबली विधानसभा होने से काम नहीं चलता, विधान परिषद की भी ज़रूरत होती है, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे छह जो राज्य है वहाँ पर स्टेट बाइकैमरल लेजिस्लेचर है। बाय का मतलब होता है दो, दो सदन, ठीक है, दो सदन है। तो देखिए वो कहाँ कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में है, बिहार में है, उत्तर प्रदेश में है, महाराष्ट्र में है, ठीक है, तेलंगाना में है, कर्नाटका में है। जम्मू कश्मीर में था लेकिन अब जम्मू कश्मीर राज्य ही नहीं रहा, वो एक केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा कि तमिलनाडु जो है वहां पर दो सदन नहीं है, ठीक है, याद रह जाएगा आपको ये। अगर आपने पॉलिटी के क्लासेस नहीं कंटिन्यू किए हैं तो प्लीज कंटिन्यू कीजिए, आपके दो तीन मार्क्स वहां से तो हंड्रेड परसेंट बन जाएंगे, ठीक है। Okay, the weight of a body at the centre of earth will be, ठीक है, अब अर्थ के सेंटर पर, अर्थ के सेंटर पर जो है ग्रेविटी जो होती है वो जीरो होती है, ठीक है। और वेट का फॉर्मूला क्या है पता है क्या आपको? M into G, mass into gravity. अब मास कुछ होगा लेकिन ग्रेविटी ही अगर जीरो है, ठीक है, ग्रेविटी ही अगर जीरो है तो वेट क्या बन जाएगा? जीरो, है ना। अल्टीमेटली जो इसका प्रोडक्ट आ रहा है जीरो आ रहा है, तो क्या पूछ रहा है ये कि weight of the body at the centre of earth will be zero, answer is zero, है ना, याद रह जाएगा आपको। Next, who was the political guru of Gandhi ji, ठीक है, गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु कौन थे पूछ रहा है। बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल। अगर आप ऑप्शंस भी थोड़ा सा दिमाग लगाकर देख लोगे ना तो इसका आंसर आप जानते भी नहीं होंगे तो थोड़ा सा टिक करके आ जाओगे, या मीन्स तुक्का मार के आ जाओगे। और वो तुक्का देखिए जवाहरलाल नेहरू जी तो गांधी जी से छोटे थे, ठीक है, तो ये तो ऑप्शन बन ही नहीं सकता, वो गुरु कैसे बनेंगे। सरदार पटेल हम उम्र थे, हम उम्र मतलब साथी थे, साथी की तरह थे, उनकी उम्र एक समान ही थी। बाल गंगाधर तिलक भी हम उम्र थे, तो बचा कौन? गोपाल कृष्ण गोखले। तो गोपाल कृष्ण गोखले ही जो है गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु है। तो राइट आंसर क्या बना? बी। नेक्स्ट देखते हैं, The planning commission was set up in the year of, देखिए मैंने इसका पॉलिटी का एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने बता दिया था। देखिए जो अभी का नीति आयोग है ना, वो 1950 में प्लानिंग कमीशन था, ठीक है, प्लानिंग कमीशन था। अब वो उसका नाम 2015 में चेंज कर कर नीति आयोग कर दिया गया। अगर कोई नई पार्टी जीत कर आती है तो नीति आयोग का भी नाम चेंज कर कुछ और रख, रख दिया जाएगा, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा नहीं गया है इस बॉडी के बारे में। तो इसका राइट आंसर क्या है, 1950 में कॉन्स्टिट्यू सॉरी प्लानिंग कमीशन बना था, ठीक है। नेक्स्ट, ओके, यहाँ पे हमारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं। Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel, share this video, like this video and please keep revising. Thank you.